सो हे गाइज, आज हम बात करने वाले हैं 2018 में आई एक हॉरर एंथोलॉजी मूवी पर जिसका नाम है Nightmare Cinema. दोस्तों, इसमें हमें कुल पांच कहानियां देखने को मिलेगी जो मिनी स्टोरीज है, जहां पांच स्ट्रेंजर्स एक थिएटर में जाते हैं, वो भी अकेले अलग अलग समय में, और फिर आगे जो होगा वो काफी इंटरेस्टिंग है। इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग है 5.5 आउट ऑफ 10। इस मूवी की मेटाक्रिटिक स्कोर है 60% एंड इस मूवी के कुल पांच डायरेक्टर्स हैं। तो दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप इस चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन ऑल पर कर दे ताकि आपको ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलती रहे। तो अब बिना देर के चलते हैं सीधा वीडियो की तरफ। Let's roll the intro. Movie के पहली कहानी सैमी नाम के एक लड़की से शुरू होती है जो एक खाली थिएटर में एंटर करती है। जब वो मूवी देखना स्टार्ट करती है, उसे उसके फ्यूचर से जुड़ी हुई कुछ कहानी दिखाई जाती है। अब गाइस, यहाँ पर मेरे दो अनुमान हैं। या तो इस थिएटर में आने वाले हर व्यक्ति को उसके फ्यूचर में होने वाले इवेंट्स को दिखाया जाएगा, या फिर ये थिएटर आने वाले बंदे को उनके डर के अनुसार उनका वर्स्ट नाइटमेयर फील कराता है। तो I guess कि सेकंड वाला पॉइंट मुझे ज्यादा वैलिड लगता है। जैसे हम सैमी के साथ होता हुआ देखते हैं जब वो फिल्म देखती है। हम फिल्म में एक किलर को देखते हैं जो कई लोगों को मारकर अब सैमी के पीछे पड़ा था। सैमी उससे छुपती है, तब उसकी मुलाकात उसके बॉयफ्रेंड से होती है। ये दोनों भी इस किलर से छुपकर एक केबिन में आते हैं जिसमें एक और बंदा पहले से था। किलर सैमी के बॉयफ्रेंड एंड इस बंदे को मार देता है एंड जब वो सैमी के पीछे बेसमेंट में जाता है तो सैमी उस पे एक चेन एंड एक हथियार से वार करके उसका मास्क उतार देती है। असल में ये किलर सैमी का ही एक दोस्त था। इस दोस्त का नाम था फ्रेड। फ्रेड सैमी को बोलता है, याद करो हम यहाँ पर कैसे आए। वो बताता है कि असल में हम सारे दोस्त यहाँ पर वुड्स में वीकेंड में पार्टी करने के लिए आए थे, बट हुआ ऐसे कि अंतरिक्ष से एक गोला गिरा तो हम सब वहाँ पर उसे देखने के लिए गए एंड जैसे ही सैमी के बॉयफ्रेंड ने उस गोले को छूना चाहा, उस गोले से कुछ स्पाइडर जैसे क्रिएचर्स निकले जो सबके मुंह में घुस गए एंड सबका ब्रेन डैमेज कर दिया। एंड सैमी खुद भी उन छोटे से क्रिएचर्स का शिकार हुई थी। बस अकेला फ्रेड इस हमले में बच गया था एंड उसने सोचा कि ये एलियन क्रिएचर जो अब सबके दिमाग में घुस चुके हैं वो उन सबको मार देगा ताकि उसके इन्फेक्टेड दोस्त बाकी लोगों को इन्फेक्ट ना करे एंड इसीलिए वो सबको किलर बन के मार रहा था। अब हम सैमी का भी सिर फटके उसके अंदर से स्पाइडर वाले क्रिएचर्स को देखते हैं। अब फ्रेड अगेन उठकर कुल्हाड़ी से सैमी को मार देता है एंड अब ऐसा लग रहा था कि अब ये क्रिएचर्स बाकी लोगों को इन्फेक्ट नहीं कर पाएंगे। बट then कई सारे स्पाइडर क्रिएचर्स फ्रेड पर हमला करके उसे इन्फेक्ट कर देते हैं एंड अब इन्फेक्टेड फ्रेड एलियन कंट्रोल में आकर शहर की तरफ बढ़ रहा था। एंड फर्स्ट स्टोरी यहाँ पर एंड होती है। स्टोरी के एंड होते ही एक आदमी जो ये क्लिप सैमी को थिएटर में दिखा रहा था वो सैमी को मार देता है बिकॉज ये आदमी डेथ कलेक्टर था जो आज रात पांच लोगों को इस थिएटर में Nightmare Cinema दिखाकर उन्हें मारने वाला था। उसने पहला शिकार सैमी का कर दिया था जिसे उसने एलियन क्रिएचर अटैक की फिल्म दिखाई जो उसी पर बेस्ड थी। एंड में उसने उसकी सोल भी कलेक्ट कर ली। अब दूसरी कहानी है एक कपल पर जिनका नाम था डेविड एंड एना। ये दोनों भी थिएटर में एंटर करते हैं एंड ये पूरी कहानी बेस्ड है एना पर। एना का सबसे बड़ा दुख था उसके चेहरे का घाव जो बचपन के एक्सीडेंट से उसके चेहरे पर हुआ था। अब थिएटर में एना को इस घाव से रिलेटेड मूवी दिखाई जाती है। इस फिल्म में हम ये देख पाते हैं कि एना उसके बॉयफ्रेंड डेविड के साथ शादी करने वाली थी। डेविड बोलता है कि वो अब इस घाव को ठीक कर देगा plastic surgery करवा के। वो एक डॉक्टर को जानता है जिसने उसकी माँ की भी plastic surgery करवाई थी। तो एना डेविड की बात सुन के डॉक्टर के पास जाती है। ये डॉक्टर काफी कॉन्फिडेंटली एना को बोलता है कि वो इस घाव को ठीक कर देगा और वो नेक्स्ट मंडे ऑपरेशन की डेट फिक्स करता है। मंडे को एना की plastic surgery की जाती है जो इस डॉक्टर के हिसाब से सक्सेसफुल रही थी, बट एना को अजीब सा लग रहा था, उसे सांस लेने में भी तकलीफ हो रही थी। अल्सो डेविड भी उससे अजीब बर्ताव कर रहा था। एना को अजीब से सपने आ रहे थे। वो एक बार फाइनली हिम्मत करके उसके मुंह की पट्टियां खोल देती है तो उसके चेहरे का ये हाल उस डॉक्टर ने बना दिया था। एंड हम डेविड एंड उसकी मॉम को देखते हैं जो पागल थे और उन्हें ऐसे ही वियर्ड चीजें पसंद थी और उनके कहने पर ही डॉक्टर ने एना का ये हाल किया था। एना काफी चिल्लाती है एंड सेकंड कहानी भी यहाँ पर एंड हो जाती है जिसमें डेथ कलेक्टर ने एना को उसके चेहरे पर जो घाव था उससे रिलेटेड वर्स्ट नाइटमेयर वाली उसे मूवी दिखाई। Then death collector David and Anna को भी मार देता है एंड उनकी भी सोल कलेक्ट कर लेता है। अब तीसरी कहानी है एक फादर पर जो एक चर्च एंड एक स्कूल साथ में चलाता था जिसमें ज्यादातर लड़कियां पढ़ती थी। फादर थिएटर में आता है एंड डेथ कलेक्टर उसे फिल्म दिखाना स्टार्ट करता है। फिल्म में फादर देखता है कि उसके स्कूल में एक बच्चा है जो शायद पोजेस्ड था और वो ऊपर छत से कूद जाता है पोजेशन में आकर, जिसके चलते ये बच्चा मारा जाता है। अब इस बच्चे के अंदर का शैतान चर्च के किसी एक और शरीर में घुस जाता है, बट वो किसका शरीर था ये हमें आगे पता चलेगा।
एंड गाइस, ये डीमन चर्च में इसीलिए घुस पाया था बिकॉज हम फादर को देखते हैं जो एक नन के साथ इंटीमेट हो रहा था, यानी कि चर्च में पाप हुआ था तो शैतान मौका देखकर अंदर घुस आया था। ये शैतान कई सारे स्टूडेंट्स को डराता है। देन नन बोलती है कि ये डीमन Mashit है जो वहां पर आता है जहां पर अच्छाई के जगह पे लोग इंटीमेट होते हैं और इन दोनों ने काफी बड़ी गलती की है। नन बोलती है कि इस डीमन की ये खासियत होती है कि ये डीमन सबको पोजेस कर लेता है एंड जो दो लोग इंटीमेट हुए थे उन्हें वो आखिर में मार देता है। देन नन एंड फादर के सामने उसी बच्चे की आत्मा आती है जिसमें डेविल अभी भी मौजूद था। ये बोलता है कि उसे नया शरीर मिल गया है जो एक और औरत का था जो वहां काम करती थी। ये औरत पोजीशन में अपनी बेटी को मार देती है एंड बाकी स्टूडेंट्स को फादर एंड नन को मारने भेजती है। फादर सभी पोजेस्ड बच्चों को मार देता है, बट ये जो औरत के अंदर का डीमन था वो इस औरत को मार के एंड में नन को ही पोजेस कर लेता है एंड शायद ये पोजेस्ड नन फादर को एंड देन एंड में खुद को भी मार देती है एंड सारे स्कूल के मेंबर्स मारे जाते हैं। यानी कि गाइस, इस कहानी में फादर एंड ये नन इंटीमेट होते थे, इसीलिए डेविल वहां पर आया जिसने सबकी जान ले ली। एज फादर का काम था कि वो प्योर रह के सारे प्योर बच्चों के सोल की रक्षा करे, बट खुद फादर ने ही इम्प्योर होकर सारे बच्चों की जान दांव पर लगा दी, जिसके चलते डेविल ने सारे बच्चों की as well as nun and father की भी सोल कलेक्ट कर ली। अब ये फिल्म खत्म होते ही डेथ सोल कलेक्टर फादर को बोलता है कि तुम सच में उस नन के साथ संबंध बनाते हो और तुम सबसे बड़े पापी हो, इसलिए वो फादर को भी मार देता है। अब गाइस, अभी तक से तीन कहानियों में चार लोगों को ये डेथ सोल कलेक्टर मार चुका था, बट और दो कहानियां अभी उसे दिखाना बाकी है और दो लोगों की जान उसे अभी लेनी है। फोर्थ कहानी है एक औरत की जो थिएटर में आती है मूवी देखने के लिए। ये औरत दो बच्चों की माँ थी। इस औरत के दो बच्चे इस मूवी में इसे हॉस्पिटल में ले आए थे बिकॉज इस औरत को एक ऐसी बीमारी थी जिससे उसे सब कुछ अजीब लगता था। उसे लोगों के चेहरे शिफ्ट होते हुए दिखते थे जो अचानक से टेढ़े मेढ़े होने लगते थे। उसे सब कुछ kind of black and white भी दिखता था। उसे सब में काइंड ऑफ डेमोनिक फिगर्स भी नजर आती थी। हॉस्पिटल का एरिया भी उसे एक महल जैसा लग रहा था जो महल खंडर बन चुका था। वो डॉक्टर से मिलती है एंड अपनी प्रॉब्लम्स उसे बताती है, बट डॉक्टर को अर्जेंटली किसी मीटिंग में जाना पड़ता है, तो डॉक्टर इससे बिना बात किए ही आधे अधूरे बात सुनकर ही वहां से चला जाता है। ये औरत जब वहां से बाहर आती है तो इसे अपने दोनों बच्चे कहीं पर भी नहीं मिलते।
वो रास्ते में कई लोगों से पूछती है जिन्हें वो डेमोनिक शेप में देख पा रही थी। देन वो अपने इमेजिनेशन के हिसाब से डॉक्टर को एंड उसके बच्चों को देखती है जो किसी और टॉपिक पर बात कर रहे थे। बट इस औरत को लगता है कि ये डॉक्टर उसके बच्चों को बता रहा है कि तुम अपनी माँ को मार दो। बट गाइज असल में ये लोग किसी और टॉपिक पर बात कर रहे थे, बट अपने इमेजिनेशन के चलते ये औरत गन से उस डॉक्टर को मार देती है एंड बच्चों को लेके वहां से जाने लगती है एंड ये कहानी यहाँ पर एंड हो जाती है। यानी कि गाइज इस कहानी में एक पागल औरत थी जिसे रियल दुनिया एंड अपसाइड वर्ल्ड में फर्क नजर नहीं आता था एंड उसका माइंड उसे वो दिखाता या फिर वो सुनाता था जो रियल ना हो। उसे सब कुछ इमेजिनरी दुनिया में रियल लग रहा था। जिसे डॉक्टर एंड उसके बच्चे किसी और टॉपिक पर बात कर रहे थे। बट इस औरत ने सुना कि डॉक्टर उसके बच्चों को उनकी मॉम को मारने बोल रहा है, इसलिए बिना कुछ सोचे समझे ये औरत डॉक्टर को मारकर वहां से चली जाती है एंड ये कहानी यहाँ पर एंड होती है। अब डेथ कलेक्टर इस फिल्म को एंड करता है एंड देन ये डेथ कलेक्टर आके इस औरत को भी मारकर उसकी भी सोल एंड में कलेक्ट कर लेता है। अब आखिरी कहानी बची थी जिसमें एक आखिरी बच्चे की जान इस डेथ कलेक्टर को लेनी थी। एक छोटा सा बच्चा जिसका नाम राइली था, वो इस थिएटर में फिल्म देखने के लिए आता है। राइली एक पियानो एक्सपर्ट था और इस फिल्म की शुरुआत में राइली एक शो में पियानो बजाता है। शो के बाद जब वो अपने मॉम डैड के साथ रात को घर जा रहा था, एक लुटेरा वहां पर आके इन्हें लूटने की कोशिश करता है। लुटेरा इन तीनों को गन पॉइंट पर नीचे लेटा देता है, बट राइली का पिता इस लुटेरे को पकड़ने की कोशिश करता है, उससे हाथापाई करता है, बट ये लुटेरा राइली के पिता को एंड देन उसकी मॉम को गोली से मार देता है। राइली इस लुटेरे की शक्ल देखकर वहां से पुलिस स्टेशन की तरफ भागने लगता है, बट उसके चेस्ट के आर पार भी एक गोली चली जाती है। राइली को हॉस्पिटल में ले जाया जाता है जहां उस पर ऑपरेशन किया जाता है और 17 मिनट के लिए वो मर भी चुका था, बट डॉक्टर के मेहनत से वो बच गया था। अब मर के वापस जिंदा होने से उसे मरे हुए लोगों की आत्माएं दिखने लगती है। उसे उसके मॉम की आत्मा भी दिखती है जो उसे फोर्स कर रही थी कि तुम भी मर जाओ और उनके साथ चलो, अपने फैमिली के साथ रहो। उसी हॉस्पिटल में केसी नाम की एक और लड़की थी जिसे भी भूत दिखते थे। केसी भी 6 मिनट के लिए मर चुकी थी और मर के वापस आई थी। असल में केसी ने अपनी नस काटकर आत्महत्या करने की कोशिश की थी, बट डॉक्टर्स ने इसे भी बचा लिया था।
बट छह मिनट मरने के बाद जब वो जिंदा हुई तो उसे भी भूत दिखने लगे थे, जस्ट लाइक राइली। वो राइली को बोलती है कि अपनी मॉम की बात मत मानना एंड मर मत जाना। अगले दिन राइली की मॉम की आत्मा केसी को मार देती है बिकॉज केसी ने राइली को मरने से मना किया था। देन उसी रात को वो लुटेरा हॉस्पिटल में आता है एंड राइली पर अटैक करता है बिकॉज राइली ने उसका चेहरा देख लिया था, जिसके चलते उस लुटेरे को खतरा था कि कहीं पुलिस उसे पकड़ ना ले, इसीलिए वो राइली को मारने के लिए इस हॉस्पिटल में आया था। वो राइली पर अटैक करता है बट राइली उस पर पलटवार करके हॉस्पिटल के अलग अलग सेक्शन में छुप जाता है। फाइनली लुटेरा राइली को पकड़कर उसका गला दबा के उसे मारने लगता है। मरने के लास्ट कुछ सेकंड्स में राइली को विजन्स के जरिए राइली की मॉम बोलती है कि तुम इस लुटेरे को अपने आप को मारने दो और तुम मर जाओ एंड हमारे पास आ जाओ। अब क्या ही बोले, कैसी माँ है जो एक लुटेरे को अपने बच्चे को मारते हुए देखकर भी अपने बेटे को ही बोल रही है कि तुम मर जाओ। बट राइली इन विजन्स को इग्नोर करके एक मॉप की लकड़ी को तोड़कर वो लकड़ी लुटेरे के गले में घुसा देता है, जिसके चलते ये लुटेरा अब फाइनली मर चुका था। अब लुटेरा मरने के बाद सब कुछ ठीक हो गया था एंड अगले दिन सुबह हम राइली के मॉम एंड डैड की आत्मा को देखते हैं एंड अब उस लुटेरे की आत्मा भी उसी हॉस्पिटल में कैद हो चुकी थी जो एंड में राइली पर अटैक कर देती है। अब इस कहानी के एंड के बाद डेथ कलेक्टर थिएटर में राइली को बोलता है कि तुम जिंदा बच नहीं सकते, तुम फ्यूचर बदल नहीं सकते, तुम्हारी मौत होना निश्चित है, तुम चाहे तो यहाँ से भाग सकते हो। तो राइली अपनी जान बचाने के लिए उस थिएटर से भाग जाता है बट हम थिएटर के बाहर राइली मर चुका है ये मैसेज देखते हैं, यानी कि डेथ कलेक्टर ने राइली को भी मार दिया था। एंड इसी के साथ गाइज ये मूवी एंड पांच एंथोलॉजी कहानियां यहाँ पर एंड होती है। इस एंथोलॉजी मूवी में डेथ कलेक्टर पांच कहानियों में छह लोगों को मार देता है एंड उनकी सोल को वो कलेक्ट कर लेता है एंड इन पांच छह लोगों को वो उनके लाइफ का वर्स्ट नाइटमेयर दिखाकर उन्हें जान से मार देता है एंड मूवी यहाँ पर एंड हो जाती है। तो दोस्तों ये थी Nightmare Cinema 2018 मूवी की डिटेल एक्सप्लेनेशन। आई होप कि आपको ये पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन ऑल पर कर दे ताकि आपको ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलती रहे। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि इस वीडियो की रीच बढ़े। ऑल्सो मेक श्योर कि आप नीचे एक कमेंट कर दे कि आपको मेरी वीडियोस देखना पसंद है या नहीं। तो दोस्तों मिलते हैं ऐसी ही किसी अगली इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए पीस आउट।